हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होगे, अच्छे होगे, मजे में होगे और पॉजिटिव फील कर रहे होगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट? और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे आपके पर्सन की इस वक्त मॉर्निंग की फीलिंग्स आपके लिए, वो क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, ठीक है? एकदम हैप्पी रहना है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। इस वक्त इस वीडियो को लाइक करना है, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। पर्सनल रीडिंग करवानी है तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है? कैंडल पे फोकस करें, आपके पर्सन के नाम को तीन टाइम दिल ही दिल में दोहराएं, आपके रिश्ते की अच्छी अच्छी बातें सोचें, उनका स्माइली हैप्पी फेस इमेजिन करें, एकदम रिलैक्स रहे। गाइड करें यूनिवर्स। मेरे जो भी व्यूअर्स इस वक्त इस रीडिंग को देख रहे हैं, हमें इनके partner की इस वक्त मॉर्निंग की फीलिंग्स बताएं। ये मेरे व्यूअर्स के लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, गाइड करें, ट्रू मैसेज दें। एकदम रिलैक्स रहना है। पेंटाकल्स की एनर्जीज बन रही है स्टार्टिंग में ही। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि के आपके पर्सन हो सकते हैं। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि के हो सकते हैं। नंबर थ्री बना है यहाँ पे, क्रिएटिविटी को शो करता है। नंबर फाइव चेंज को शो करता है, ठीक है। तो डेफिनेटली आपके पर्सन कुछ क्रिएट करना चाहते हैं आपके साथ, जो भी स्टक सिचुएशन स्टक सिचुएशन को मूवमेंट देना चाहते हैं, चेंज लाना चाहते हैं। लेकिन ये पर्सन कितने सेल्फिश है आपको भी अच्छे से पता है, ठीक है। सेल्फिशनेस में इनको जैसे कि ये समझ में नहीं आता है कि जितना आपको आपके लिए एक्शन लेने के लिए डिले कर रहे हैं, आपसे बात करने के लिए डिले कर रहे हैं, उतना ही आप इनको जैसे कि नफरत भरी निगाहों से देखना और ज्यादा नफरत करने लगोगे। इनको क्या लग रहा है कि आपने जैसे कि अनकंडीशनली लव इनसे किया है, तो चाहे आपसे कैसा भी बिहेवियर करे या फिर कितना भी डिले करे आपकी जिंदगी में आने के लिए, आप तो इनका इंतजार करते ही बैठोगे, ऐसा इनको लग रहा है, ठीक है। इनको अपने प्यार के ऊपर कंप्लीट भरोसा है, इनको आपके ऊपर कंप्लीट भरोसा है कि सच्चा प्यार तो आपने किया था। अब इस पर्सन का मैं ये नहीं बोलूंगी कि प्यार झूठा था, लेकिन सेल्फिश प्यार था, ठीक है। सेल्फिश मतलब अपने लिए अगर सही है तो रिश्ता आगे चलेगा और अगर नहीं सही है तो रिश्ता वहीं पे स्टॉप। ऐसे एनर्जीज देने वाली ये पर्सन आपको छोड़कर जब थर्ड पार्टी में चले गए थे, थर्ड पार्टी के साथ कुछ अच्छा टाइम तो स्पेंड किया नहीं है, लेकिन तब से लेके आज तक ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ आपके रिश्ते की पास्ट में अटके रहे हैं, ठीक है। करंट में भी ये पर्सन जैसे कि अगर आपसे बात करने की कोशिश कर भी रहे हैं इन दो तीन दिनों में, इन दो तीन दिनों में अगर इन्होंने आपको कुछ भी कॉल मैसेज किया था और शायद आपने इनको कुछ होता है ना, ना उम्मीद कर दिया इनको, जैसे कि वैल्यू नहीं दी, इनकी डिसरिस्पेक्ट की। आपके पर्सन को लगता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। इगोइस्टिक पर्सन है, इनको बहुत बुरा लगता है अगर आप इनका ईगो हर्ट करते हो तो। दिल से तमन्ना है इस वक्त आपसे बात करने की, लेकिन नेगेटिविटी है बहुत ज्यादा पेंटाकल्स के ऊपर। हो सकता है करंट में या तो इनको फाइनेंशियल इश्यूज चल रहे हैं या तो इनको करंट में आपसे फाइनेंस की हेल्प मांगने की जरूरत पड़ रही है। मतलब कि फाइनेंस तो है लेकिन थोड़ा सा शॉर्ट है और वो शॉर्टेज शायद आप कंप्लीट करा सकते हो, ऐसा इनको लगता है, ठीक है। अगर ये पहले कभी भी आपसे फाइनेंस की हेल्प नहीं लेते थे, लेकिन करंट में इनको लग रहा है कि आपके अलावा कोई इनको हेल्प नहीं कर सकता। और या तो ये हो सकता है कि आपको भी करंट में फाइनेंस की जरूरत है और अगर आप इनसे हमेशा, जैसे कि जब जब आपको जरूरत पड़ती थी आप इनसे अगर पैसा लेते थे, तो करंट में आपको लग रहा है कि काश ये इस वक्त आप दोनों का रिश्ता अच्छा होता तो एटलीस्ट आपको हेल्प तो कर ही लेता। ऐसी कुछ सिचुएशन है, मतलब कि दोनों में से किसी एक को पैसों की सख्त जरूरत है करंट में, और जो कि देख रहे हो जब तक कि बातचीत अच्छे से नहीं हो पाएगा तो हेल्प भी नहीं मांग सकते। और आपके पर्सन आपसे करंट में सॉरी बुलवाना चाहते हैं, सॉरी जो कि इनको लगता है कि आपने इनकी डिसरिस्पेक्ट करी है, आपने इनका ईगो हर्ट किया है, तो आपका तो सॉरी बनता है। अब इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपने अगर इनको कुछ बोल भी दिया है गुस्से में तो वह उस गुस्से में भी आपका प्यार छुपा था, इनको आपका प्यार दिखाई नहीं दे रहा है। इनको सिर्फ आपके, अ, जैसे कि गलत वर्ड्स जो आपने गुस्से में इनको कुछ बोला है वो सुनाई दे रहा है। और जब तक कि आप इनको सॉरी नहीं बोलोगे, आप इनके सामने सरेंडर नहीं करोगे, तब तक ये पर्सन आपके लिए एक्शन लेने से मतलब रुके रहेंगे। पेंटाकल्स की एनर्जीज बहुत ज्यादा नेगेटिव है, तब तक ये अपने फाइनेंसेस के ऊपर फोकस रहेंगे, अपने फाइनेंसेस को अट्रैक्ट करने में, पैसा कहीं ना कहीं से लाने में अपना फोकस वो लगाते रहेंगे। और हर बार ये आपके जैसे कि टेक्स्ट, आपके अगर आप इनको बार बार टेक्स्ट करते रहते हो तो टेक्स्ट करना तो पहले बंद कर दो, क्योंकि ये आपके टेक्स्ट को अच्छे से पढ़ पढ़ कर अपने दिन अच्छे से आगे चला रहे हैं, ठीक है। जब जब आप इनको टेक्स्ट या कॉल मैसेज कर देते हो, आपके पर्सन, आपके पर्सन के दिल को एक सुकून सा मिल जाता है। अब हो सकता है कि कल रात भी आपने इनको कुछ टेक्स्ट किया है तो इन्होंने हंड्रेड परसेंट उसको पढ़ा है, लेकिन आपको रिप्लाई देते टाइम या तो इतना सा ही कुछ यस और नो में रिप्लाई दिया होगा या तो रिप्लाई ही नहीं दिया होगा, क्योंकि इस पर्सन को सिर्फ और सिर्फ आपकी जिंदगी में क्या चल रहा है ये जानने में इंटरेस्ट है। आप क्या कर रहे हो अपनी जिंदगी में, क्या आप थर्ड पर्सन में जा रहे हो, क्या आप इनको छोड़ने के बारे में डिसाइड कर रहे हो, क्योंकि ये बिना पूछे, ये आपको कुछ पूछते नहीं है, आप खुद ही बता देते हो, ठीक है। आपके हैबिट ऐसे है कि आप अपने जिंदगी में हर रोज हर पल जो चलता है, भले ही पर्सन आपको पूछे या ना पूछे, आप इनको बिना पूछे बड़े-बड़े लेक्चर्स टाइप करते रहते हो और आपके पर्सन यही सब कुछ पढ़कर आपकी जिंदगी के बारे में बहुत कुछ जान लेते हैं और इनको जरूरी नहीं लगता है आपको रिप्लाई करना।
क्योंकि अगर अगर ये रिप्लाई करेंगे तो आप दोनों का कम्युनिकेशन जो कि पहले जैसा था वैसे स्टार्ट हो जाएगा और करंट में ये पर्सन आपके साथ वैसा कम्युनिकेशन स्टार्ट करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। ना तो ये आपको अपनी जिंदगी में क्या चल रहा है ये बताने में इंटरेस्टेड है, इनको सिर्फ आपकी इंफॉर्मेशन चाहिए जो कि इजीली मिल रही है, ठीक है। अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो बोल रहे जो जिनको ऐसा लगता है मैंने तो कितने हफ्ते हुए हैं मेरे पर्सन को तो टेक्स्ट किया ही नहीं है, कॉल किया ही नहीं है, तो उन लोगों के लिए आपके पर्सन आपके दोस्तों से, आपके म्यूचुअल फ्रेंड्स से आपकी लाइफ के बारे में इंफॉर्मेशन निकालते हैं, ठीक है। इनको पता है आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, इनको ये भी माइंड माइंडसेट फिक्स है कि ये आपकी जिंदगी में कब एंटर करेंगे, कब आपसे बात करेंगे, कब इनकी तरफ से आपको मोमेंट आएगा, ये सब कुछ इन्होंने सोच के रखा है, ठीक है। लेकिन आपको बताना, आपको क्लैरिटी देना जरूरी समझते ही नहीं है, इस तरह की एनर्जीज है, ठीक है। करंट पे अपने जिंदगी में बिजी है, अपने काम में बिजी है, ओवर थिंकिंग बहुत ज्यादा है, लेकिन ओवर थिंकिंग से बचने के लिए, जैसे कि आप तो ट्वेंटी फोर सेवन इनके माइंड में चलते ही हो, तो आप इनके माइंड में ना चलो, इस वजह से ये कंप्लीट दिन रात मेहनत कर रहे हैं, अपने आप को इतना बिजी रख रहे हैं कि इनको आपके बारे में सोचने के लिए भी टाइम ना मिले। ये पाँच दस पंद्रह मिनट लग जाते हैं आपकी जिंदगी की खबर लेने के लिए इनको, जो कि इनको पता है कहाँ से और क्या मिल जाता है इनको, ठीक है। आपको नहीं पता, आपको लगता है कि ये पर्सन आपकी लाइफ से हमेशा के लिए जा चुके हैं, आपको छोड़ चुके हैं, अब जो कि आपसे प्यार भी, प्यार भी करता है कि नहीं शायद, क्योंकि अगर प्यार करता तो एटलीस्ट वो आपके लिए पाँच दस मिनट तो रोज के निकाल ही सकता था, भले रोज के नहीं हफ्ते में एक बार तो आपसे बात कर ही सकता था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। इस पर्सन ने अपने आप को अच्छे से संभाल लिया है, एटलीस्ट पाँच छः महीने एक साल हो चुका है ये पर्सन आपसे अच्छे से बात नहीं करता है, ऑन एंड ऑफ में रहता है, जो कि वही पर्सन है जो ट्वेंटी फोर सेवन आपके साथ बिजी रहता था। तो कैसे इतना चेंज हो गया है, आप सोचने के लिए मजबूर हो। आपको ऐसा लगता है कि सिर्फ आप ही का प्यार सच्चा था, आप ही ने अनकंडीशनली सब कुछ करते गए, बेवकूफ आप बनते गए और ये पर्सन आपका इमोशनली फायदा उठाते गए। इस वजह से आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आता है अपने आप के ऊपर, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये उम्मीद है कि ये आएगा जरूर, और आपकी यही उम्मीद आपके पर्सन को बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनाती है। आप जो सोचते हो आपके पर्सन को फील होता है, इनको आज भी ये फील होता है कि आप इनका इंतजार कर रहे हो और आप इनको छोड़कर कहीं नहीं जा रहे हो, हालांकि आपके पर्सन आपको छोड़कर जा चुके हैं। ये थर्ड पर्सन में है, हो सकता है कि इनका शादी भी हो चुका है, कुछ लोगों के पर्सन का एंगेजमेंट हुआ है, लेकिन यस एंगेजमेंट करने के बावजूद या रोमांटिक थर्ड पार्टी होने के बावजूद भी आपके पर्सन सिर्फ और सिर्फ आप ही के बारे में सोचते हैं। नंबर एट बना है यहाँ पे, जो पर्सन जैसे गया है आपको छोड़कर वैसे ही लौटकर वापस आने वाला है, ये यू टर्न लेगा फिर से आपकी जिंदगी में, ठीक है। जो सिचुएशन इस पर्सन ने खुद खराब करी है ये सब कुछ वो खुद ठीक करेंगे और ये सब कुछ अनएक्सपेक्टेडली होगा। इसी वजह से मैंने बोला आपके पर्सन का माइंडसेट फिक्स है फ्यूचर को लेके आपसे कब बात करेंगे इनको पता है। कुछ लोगों के पर्सन अगले हफ्ते कर सकते हैं, कुछ लोगों के पर्सन एक दो महीने में, और कुछ लोगों के पर्सन तीन चार पाँच महीने भी लग सकते हैं, क्योंकि ये इनका माइंडसेट है। इनको जब कंफर्टेबल लगे, इनको जब ऐसा लगे कि अब आपके, आपके साथ कांटेक्ट में आने से, कम्युनिकेशन में आने से या आपको मिलने से अब इनको इनकी जिंदगी में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, तब ये पर्सन, तब ये पर्सन आपकी लाइफ में एंटर करेंगे। अब हो सकता है कि तब तक आप इस रिश्ते से मूव ऑन कर चुके होंगे या आपको पूछने के लिए आएंगे जरूर, इतना तो पक्का है। उस टाइम पे आपके अंदर भी बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस रहेगा इनको खुद होकर मना करने का, क्योंकि पहले इस पर्सन ने आपको बिना पूछे आपके रिश्ते से भाग गए थे। तो जब ये आएंगे तो एटलीस्ट आपको ये सुकून मिलेगा कि आखिरकार इसको मेरे पास वापस आना ही पड़ा। अगर प्यार मेरा सच्चा नहीं होता तो ये मेरे पास कभी वापस नहीं आता। और आपको इस बात का भी सुकून होगा कि आपके लिए ये पर्सन जिंदगी भर तड़पेगा। आपको इस बात की खुशी होगी कि आपने इस पर्सन को अनकंडीशनल लव दिया, लेकिन उस अनकंडीशनल लव के लिए आपके पर्सन जिंदगी भर तरसते रहेंगे। आपके पर्सन आपके सामने जैसे कि रोएंगे, गिड़गिड़ाएंगे, सब कुछ आप देखोगे, लेकिन आप इनके लिए उस टाइम पे कुछ नहीं कर पाओगे। ये आपकी एनर्जीज बनेगी फ्यूचर में, लेकिन आपके पर्सन को ये नहीं पता है। आपके पर्सन को बस यही लग रहा है कि ये जब भी आपके दरवाजे पे दस्तक देंगे, जब भी आपको टेक्स्ट या मैसेज का रिप्लाई करेंगे, आप हैप्पीली इनके साथ जैसे कि रिश्ते में आगे बढ़ने के लिए रेडी हो जाओगे। इनके करंट एनर्जीज ऐसे हैं। और सेकंड थिंग, अगर कल या परसों में या तो दो चार हफ्तों पहले आप दोनों का किसी भी बात की वजह से डिस्कशन हुआ था और इनको लग रहा है, अगर आपको ऐसा लगता है कि यस मैंने तो उसको कुछ ज्यादा ही रूड एनर्जीज दे दी थी, तो ये चाह रहे हैं कि आप इनको सॉरी बोलो। अगर आप इनको सॉरी बोल देते हो तो ये पर्सन आपको हंड्रेड परसेंट जैसे कि आपको आपकी गलती माननी होगी, उसके बाद आपको इनको सॉरी बोलना होगा, तो ये पर्सन आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करेंगे, ठीक है। ये फिर आज भी बात कर सकते हैं आपसे, या अगले दो तीन दिनों में आपको अगले, अगले दो तीन दिनों में आपको मिलने के चांसेस भी है, मीटिंग भी न, मीटिंग भी नजर आ रही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप सरेंडर करने के लिए अगर रेडी नहीं होते हो तो ये पर्सन भी ऐसे ही गुरूर में रहेंगे, ईगो में रहेंगे और बस वेट एंड वॉच करते रहेंगे, देखते हैं कब ठीक होता है, देखते हैं क्या होगा क्या नहीं होगा। और ये इतना बिजी रह रहे अपने फैमिली में और शायद शो ऑफ भी बहुत ज्यादा कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे आपको दिखा रहे हैं कि ये कितने खुश है, एंजॉयमेंट चल रहा है, घूम रहे फिर रहे हैं, बहुत ज्यादा अच्छा टाइम है अपने फैमिली के साथ स्पेंड कर रहे हैं, ऐसा आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। जानबूझकर अच्छे अच्छे स्टेटस डाल रहे हैं आपको जलाने के लिए। इनको पता है कि चाहे अगर आप इनसे बात करो या ना करो, लेकिन आप इनको स्टॉक किए बिना रहोगे नहीं, इस तरह की एनर्जीज बन रही है, ठीक है। यहाँ पे बी बना है, C Q D E F H I J K R S V W M N, आपके आपके पर्सन के नाम के इनिशियल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई तो यस, यही है रीडिंग आपके पर्सन, तो यस, यही है रीडिंग आपके पर्सन के इस वक्त की फीलिंग्स आपके लिए। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।